इस हरी सते पर खेलने वाले बैट्समेन को थोड़ा मुसीबत का सामना करना होगा कोई शौट लगाने से पहले खुद कुछ संभालना होगा और हमें हिट्स मिला रहे शुरुआती रंज बनाने के लिए अच्छी विकेट हम पहले बैटिंग करेंगे उच्छा से भरे दर्शकों से भरा स्टेडियम दोनों ही टीम पूरे फॉर्म में है देखते हैं कौन मैच जीतता है पावर प्ले चल रहा है वे प्ले खाब बैट्स है बड़ा लक्ष, बैट्समेन को हर मुम्किन कोशिश करनी होगी, मैच जीतने के लिए बावलर ने बैट्समेन को इस डिलिवरी से माद दी, इन हालाक में डॉटबाल कुछ सही नहीं लग रहा है गेन को मैदान से उठाया, एक बावन्स और फिंस के अंदर, उन रनों के साथ बैट्समेन ने शुरुआत की गेन को मैदान से उठाया, गेन बावन्डरी के पास जा रही है, अब तक की जबरदस टाइमिंग, क्या ये हैट्रिक बावन्डरी होगी? पल्ले बास की तरफ से शांदार हिट्ट, बहुत बढ़िया वाह, क्या शौट है, दर्शक दिवाने हो रहे है लगता है, ये बहुत बढ़ा शौट है असानी से बैट को छूँ जाती, ये एक महेंग बल्ले वाजों का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे हैं फिल्डर की तरफ से अच्छी कोशिश बैट्समेन को रोकने के लिए ये ही जोज खाईम रखना होगा एक सिंगल के साथ बैट्समेन की शुरुवार फिल्डर का शांदार परदर्शन, रन बचाने के लिए तेजी से थ्रो किया मुश्किल घड़ी है, बैट्समेन छलांग लगाता है बाउलर पूरे जोश में है, लेकिन आखर में अमपार्स ना कह देते हैं बाउलर ने बैट्समेन को इस डिलिवरी से माद दी इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है बहुत ही शांदार शौट है, सोच भी नहीं सकते, वैसी पावर हिटिंग बरिहार शौट गेन फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई ऐसे में कुछ नया करने के कोशिश नहीं करनी चाहिए ये पार्टनर शेप बैटिंग टीम के लिए बहुत ज़रूरी है असानी से बैट कुछ चूँ जाती, बल्ले बाज के लिए एक अच्छा वोवर बल्ले बाजों का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे है बावलर ने बैट्समेन को इस डिलिवरी से माद दी इन हालात में डॉटबाल कुछ सही नहीं लग रहा है गेन को मैदान से उठाया गेन को मैदान से उठाया गेन को सीधा स्टैंड तक पहुंचा दिया ये एक लाजवाद छक्का है जबर्दस्शो उसे कवर ड्राइब करने के लिए पूरी ताकत लगा दी सिंसेशनल बैटिंग गेन को सीधा स्टैंड तक पहुंचा दिया बॉन अब स्टैंड की तरफ उठी हुई जा रही है इस पारी में पच्चास रन बनाने का अच्छा प्रदर्शन खुब्सूरत कीपिंग और समाप्त होते होते चार रन और बहुत ही बेकार वोवर था अब गेन बाजी करने के लिए मीडियम पेसर को उता रहा है बल्ले बाज की तरफ से शानदार हिट पल्ले बाज ने छक्के छुड़ाने वाला सिक्स है मारा एक चुनोती देने वाला टोटल बनाने के लिए उन्हें अच्छी पार्टनर्शिप तैयार करनी होगी वाह क्या शौट है दर्शक दिवाने हो रहे है बढ़िया शौट बैट्समेन ने सही समय पर लगाया असानी से बैट कुछ छू जाती इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है बहुत ही शांदार शौट है और इस सिक्सर के साथ इनका अर्दशतक लाजवाब शौट दिलवरी के कारण इसे चोट लगी वो फैसला नहीं कर पाया के शौट खेले या गेन कुछ जाने दे लगता है वो लोग तर्डंपाइर के पास अपील करेंगे हाँ सब बिलकर तर्डंपाइर के पास जाने का फैसला कर लिया बहुत लाजवाब बॉलिंग स्टम्स के सामने ही पैट पर हिट किया यह नए बल्लेबाज है उमीद है यह टीम को बचा लेंगे बरिया शौट चोके के साथ वोर पूरा हुआ खेलने में जल्द बाजी दिखाई गेन बल्ले के किनारे लगकर बाउंडरी की तरफ चली गई अब गेन बाजी करने के लिए मीडियम पेसर को उता रहा है फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तयार हो रहा है गेन फिल्डर को चीरते हुए निकल गई फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तयार हो रहा है गेन फिल्डर को चीरते हुए निकल गई गेन को सीधा स्टैंड तक पहुंचा दिया छे रन बहुत बढ़िया सिक्स है बहुत ही शांदार शॉट है अब उठा दिया सिक्सर के लिए वोटे शॉट क्रीस पर बलेबास के तरफ से बड़ी चूब इस तरह आउट होते तो बहुत बुरा होता है एक स्विंगर एक मिस बैट्समें की खिसमत ने साथ दिया ये एक महेंगा वोट था अपनी बॉलिंग से बॉलर नाखुश टैमिंग का तो जवाब नहीं अरे ये क्या हुआ बाल उपर से चली गई बॉलर ने बैट्समेन को इस डिलिवरी से माद दी इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है बल्ले बास की तरफ से शांदार हिट लगता है गेन शिक्सर की तरफ बढ़ रही है गेन को मैदान से उठाया एक बाउंस और फेंस के उपर बड़िया शॉट गेन किसी से भी नहीं रुकेगी क्या यह लगातार तीन बॉंस लगाएंगे समय का सही चैन नहीं किया और समाप्त होते होते चारण और बल्ले बास इस ओर से बहुत ही खुश्या बल्ले बाजों का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे हैं गेन को मैदान से उठाया इससे बढ़हन नहीं हो सकता था डीप स्क्वेर में उसको धकेल दिया और इस सिक्सर के साथ इनका अर्द शतक लाजवाब शॉर्ट वाह क्या शॉट है दर्शक दिवाने हो रहे हैं बड़िया शॉट बैच्मेन ने सही समय पर लगाया फिल्डर्स मैदान में अपनी तैयारी कर रहे हैं गेन फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई टैमिंग का तो जवाब नहीं चोकों की बड़सात हो रही है क्या यह लगाता और तीन बॉंडर्स लगाएंगे असानी से बैट को छू जाती बल्ले बस इस ओर से बहुत ही खुश होंगे अब गेन बाजी करने के लिए मीडियम पेसर को उता रहा है ऐसे आउसर पर संटुलन खोया और अब खड़े होने के लिए जूज रहा है फिल्डिंग टीम विचार कर रही है इस बाल के लिए डियाइडेस रिव्यू खतरनात हो सकता है उन्हें अपनी रन नीती बनाए रखना है बीना विकेट्स खोए बॉलर में बैट्समेन को इस डिलिवरी से माद दी इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है वाह! क्या शॉट है! दर्शक दिवाने हो रहे है लगता है यह बहुत बड़ा शॉट है फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तयार हो रहा है फिल्डर का बहतरीन थ्रो गेन बिलकुल स्टप के पीछे बल्ले बास की तरफ से शांदार हिट सोच भी नहीं सकते वैसी पावर हिटिंग बेल्स उड़ने लगी ला जवाब बॉलिंग बेल्स उड़ने लिए ये नए खिलाडी है इन्हें टीम के प्लैन को ध्यान में रखकर खेलना होगा अब गेन बाजी करने के लिए मीडियम पेसर को उता रहा है गेन को मैदान से उठाया एक बाउंस और फिंस के अंदर गेन को मैदान से उताया क्या ये लगातार तीन बॉंट्रिस लगाएंगे अफो बाल बाल बचे इन हालात में डॉट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है बहुत ही शांदार शॉट है अब उठा दिया शिक्सर के लिए वोट ए शॉट बालर ने बैट्समेल को इस डिलिवरी से माद दी बरिया शॉट चौके के साथ वोट पूरा हुआ बहुत ही बेकार वोवर था बल्ले बाजों का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे है गेन को मैदान से उठाया गेन बाउंडरी के पास जा रही है उन रनों के साथ बैट्समेन ने शुरुआत की एक स्विंग और एक मिस बैट्समेन की खिस्मत ने साथ दिया इन हालात में डाटबाल कुछ सही नहीं लग रहा है आसानी से बैट कुछ चुँ जाती एक छोटी सी गलती से गेन शरीर पर लग सकती थी अफो बाल बाल बचे आसानी से बैट कुछ चुँ जाती और की समापती डाट बॉल से हुई अच्छी बॉलिंग अब एक लेक्ट स्पिनर को मैदान में उता रहा है इन हालात में डाट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है इन हालात में डाट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है दिलिवरी के कारण इसे चोट लगी, वो फैसला नहीं कर पाया कि शॉट खेले या गेन कुछ जाने दे इन हालात में डॉट बार्ट बार्ट ने बैट स्बेल को इस डिलिवरी से माद दी बढ़ी है शॉट गेन बाउंडरी के पास जा रही है समय का सही चैन नहीं किया, फिल्डर के हाथ रक्षक बन गये है अब गेन बाजी करने के लिए मीडियम प्रेसर को उता रहा है एक छोटी सी गल्ती से गेन शरीर पर लग सकती थी आसानी से बैट कुछ चूँ जाती क्रीज पर बल्लेबास के तरफ से बड़ी चूँ इस तरह आउट होते तो बहुत बुरा होता है लगता है वो लोग रिविव कराएंगे बहुत लाजव बॉलिंग स्टम्स के सामने ही पैट पर हिट किया बॉल्ले बैट्समन को इस डिलिवरी से माद दी अफो बाल बाल बचे गेन को मैदान से उठाया और के आखरी बाल पर चौका बल्ले बाजों का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पेसर का इस्तमाल कर रहे हैं लगता है यहां बैट्समन मुसीबत में है बने रहने के लिए मेहनद जरूरी है एक स्विंगर एक मिस बैट्समन की खिसमते साथ दिया इन हालात में डाट बाल कुछ सही नहीं लग रहा है गेन को सीधा स्टैंड तक पहुंचा दिया लगता है वाँ मैस तो क्या पटाखों का तैवार था आखिर में जीतने वाली टीम के लिए खेल आसान हो गया पूरी टीम में जश्टन का माहौल अरे हग भी तो बनता है लगण का तारतने प्लेश का तो कि अ convince लड़ाया है आसला का प्लेश in दित आसैंशने दी Oops जड़ण देंक का तारते है जड़िक कईवर में ज़ जषन सबसंत्र आसे आसे वीज़